नमस्कार नागपूर हल्चल में आपका स्वागत है तो आईए नजर डालते हैं नागपूर के विविद्ध हल्चल पर विश्व कार मुक्त दिवस के अउसर पर बुद्धवार 22 सितंबर को स्वतंतरता अमरुत महुतसव वर्षन हिमित्त साइकल रैली का आयोजन किया गया था रैली लेडिस क्लब चौक से सिविल लाइन सुबह साड़े छे बजे प्रारंब हुई कार छोड़ो, साइकल चलाओ और मेट्रो पक्ड़ो परियावरन सनरक्षन के लिए मेट्रो का उपयोग करने के लिए नागरिकों को जागरुक किया गया साइकल रैली का आयोजन महा मेट्रो, नाकपूर मनपा, नाकपूर पुलीस, नाकपूर स्मार्ट एंड सस्टेनेबल सिटी डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन, मिल्स एंड मिलर्स, साइकल फॉर चेंज, इंडिया पैडल्स, लाफ्टर राइडर एंड रनर्स द्वारा सयुक् इसमें बड़ी संख्या में नागरिकों ने भाग लिया, मनपा आयोगत राधा कृष्णन बी ने वर्ल्ड कार फ्री साइकल रैली में भाग लिया, इस अवसर पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि नाकपूर मध्यभारत का सबसे बड़ा शहर है और यहां नॉन याने NMT को बढ़ावा दिया जा रहा है, उन्होंने कार फ्री डे के अवसर पर सभी नागरिकों से अपने दैनिक उप्योग में मोटर कार, आदिवाहनों का उप्योग करने की बजाए, शहर में उपलब्द सर्वोत्म गुनवत्ता वाली मेट्रो सेवा के साथ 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 स सेफ्टी वीक मनाया जा रहा है, इस अभियान की अंतर गज शहर के लोगों को सडक सुरक्षा, जीवन रक्षा के विशय में जागरुक किया जा रहा है, बुद्वार को RBI चौक से इसका शुबारंब हुआ, कारिक्रम में मुख्यातिति के रूप में DCP ट्राफिक सारंग अभार, ACP ट्राफिक अजय कुमार मालवी, किंग्जवे होस्पिटल के CEO डॉक्टर आशिश चंद्रा, CFO निलेश मुनड़ा, बजाज सामी, AGM Marketing and Communication, रोशन फुलमांदे AGM Business Development, वह सीनियर मैनेजर जितेंद्र लोधे के साथ Business Development और ब्रैंडिंग टीम के सदस्य विशेश र उनसे नियमो का पालन करने की अपील की गई, इस दोरान हेलमेट पहने दो पहिया चालकों को गुलाब देकर सतकार किया गया, जिन दो पहिया चालकों ने हेलमेट नहीं पहना, उन्हें इसकी आवश्यक्ता के बारे में जागरुक किया गया, साथी किंग्जवे होस्पिट जलकी और से उन्हें हेलमेट प्रदान किये गए रोड सेफटी वीक के अंतरगत आज एक रोमांचक नुकर नाटक के माध्यम से विराइटी चौक और लॉकॉले चौक पर लोगों को जागरु किया जाएगा कोरोना महामारी के कारण लगभग देड़ वर्ष तक अनेक परिवारों ने अपने परिजनों को खोया था उन परिवारों से मिलने जुलने की कड़ी बन रही ऐसी अवस्था में वैश्य एक्ता परिशद ने सनेह मिलन के साथ गीतो भरी शाम का आयोजन वैश्य भवन परिशर में किया महापौर दयाशंकर तिवारी के मुख्य आथित्य में दीप प्रजवलन के साथ कारेकरम का शुबारंब हुआ कारेकरम की अध्यक्षता अखिल भारतिय वैश्य एक्ता परिशत के महाराश्ट्र अध्यक्ष रामकृष्ण गुपताने की महानगर के अनेक गणमान्य महानुभाव की उपस्तिती सराहनी रही खादी ग्रामुद्योग के राष्ट्रिय सदस्य जै प्रकाश गुपता, कैट के राष्ट्रिय अध्यक्ष बीसी भरतिया, सन्राइस पीस मिशन के अध्यक्ष हर गोबिंद मुरारका, गोपाल अग्रवाल, संदेश, संस्ता के उपाध्यक्ष जुगल किशोर गुपता, एवं राजकुमार गुपता, कमलेश के सरवानी, गांधिबाग बैंक के पूर्व अध्यक्ष रतन लाहोटी, मलकापूर बैंक के ब्रांच मैनेजर लशकरे, सेल्टैक्स बार असोसियेशन के पूर्व अध्यक्ष शिव रतन गांधी, सहसंपादक आनंद निर्वान, शह वरग्य समाज के अध्यक्ष क्रमशह शंकर गुपता, भरत गुपता आधी की उपस्ति थी रही। डॉक्टर रविन्र भुसारी लिखित नाटिका, महादेवी त्रिश्लारानी की भूमिका वैदेही सोईतकर, महावीर के पिता राजा सिधार्थ की भूमिका अविनाश वेखंडे और बाल कलाकार बाल महावीर की भूमिका राम सागर राठी ने की, पार्श्व संगीत अन सुरिश्री आगर कर, प्रकाश वाके कर, गजल विभास गाहन करने किया, मंगल उद्बोधन हर्शा वेखंडे, ग्रुहस्ताचार्य आगम रत्नपंडीत मनुहर राव आगर करने किया, सचीन जैन का साक्षातकार डॉक्टर रवीन्र भुसारी, सचीन कोठारी का साक्षात सचीन कर, प्रकाश वाके कर, विभास गाहन करने किया, धिप प्रजवलन, महंद्र कुमार कटारिया, दिलिप शीवन कर, अनन्तराव शीवन कर, धूल चंद जैन, बसंती देवी जैन, डॉक्टर नरेंद्र भुसारी, शरतमचाले, कलपना सावल करने किया, विदर्ब के 13 लाग व्यापारियों की अग्रणी वशिर्ष संस्था नाग विदर्ब चेमबर ओफ कॉमर्स के अध्यक्ष अश्विन मिहाडिया के साथ चेमबर के पदाधिकारियों के साथ नागपूर में नवनियुक्त कस्टम आयुक्त गुरुदीप सिंह का चेमबर की और से स्वागत सतकार किया अश्विन मिहाडिया ने कस्टम आयुक्त गुरुदीप सिंह को पुष्पगुच्छ देकर उनका स्वागत किया तदा चेमबर उन में वेसल रिपैरिंग सेंटर की शुरुआत की जानी चाहिए ताकि विधर्ब के निर्यातकों को निर्यात करने के मदद हो चेंबर के उपाध्यक्ष संजय अग्रवाल ने कहा कि कस्टम द्वारा निर्यातकों को जल्द से जल्द क्लियरेंस देना चाहिए ताकि दूसरों को निर्यातकों को निर्यात के लिए वेसल मिलने में सरलता हो उत्पादकों के लिए सरकार वेरहाउसिंग योजना पर भी चर्चा की और कहा कि वेरहाउसिंग योजना को विदर्ब में बढ़ावा देना चाहिए तथा निर्यातकों के GST के रिफंड के लंबित मामलों को निप्टाने में विभाग द्वारा सहयोग करने का निवेधन किया गया भूला प्राइमरी एवं अपर प्राइमरी स्कूल में हिंदी पकवाड़े के अंतरगत शाला की मुख्यध्यापिका श्रीमती एक्ता परदेशी द्वारा शाला की शिक्षिकाओ के लिए स्वर्चित हिंदी कविता पठन का आयोजन किया गया शाला की सभी शिक्षिकाओ ने उत्साहपूर्व भाग लिया कारिक्रम की शुरुवात मा सरस्वती के आशिरवात द्वारा की गई ततपश्चाथ श्रीमती नेलसन द्वारा हिंदी दिवस के बारे में जानकारी दी गई शिक्षिकाओ का होसला बढ़ाने के लिए मुख्यध्यापि का द्वारा नारी शक्ती विशय पर एक अत्यंत प्रेरनादाई कविता प्रस्तुत की गई मुख्यातिति के रूप में डॉक्टर रुपिंदर चटवाल एवं श्रीमती पूजा अखिल तिवारी थे जिन्होंने स्परधा के निरनायक गन की भूमी का भी निभाई स्परधा के अंत में विजयताओ के नाम घोशित किये गए श्रीमती शाली नितिवारी श्रीमती पूलिन फ्रांसिस एवं श्रीमती भावना एर्गुडे को क्रमशह प्रथम द्वितिय एवं तृतिय स्थान दिया गया कार्यक्रम का संचालन श्रीमती विजेता पाने कर तदा आभार प्रदर्शन श्रीमती शालीनी तिवारी ने किया शाला द्वारा किया गया ये प्रयास सफल रहा मनपा चुनाओं में राज्य सरकार तीन वाट का प्रभाग करे भाजपा को कोई घबराहट नहीं होती क्योंकि भाजपा के पास केंद्रिय मंद्री नितिन गट करी एवं विरोधी पक्षन नेता देवेंद्र फर्नवीज जैसे नेतरुत्व के अलावा देव दुरलब कार्यकरताओं की फौज है जिसने जनता की सेवा को हमेशा अपना कर्तव्य समझ कर काम किया है कोविट काल के दौरान इनी कार्यकरताओं ने अपनी जान की परवाह न करते हुए नागरिकों की सेवा की यह पुरे शहर ने देखा इसलिए सरकार में बैठे लोग और उनकी पार्टिया संकुचित मानसिक्ता के वज़े से जनता की सेवा में विश्वास नहीं रखती और जनता को बेवकूफ बनाने के लिए अलग-अलग प्रकार की चालबाजी करती रहती है परन्तु जनता को सब समझ में आता है कनिष्ट महाविद्यालय में हिंदी भाषा के प्रती प्रती बद्धता दर्शाते हुए हिंदी पकवाडे के अंतरगत प्रश्ण मंजूशा कारेक्रम का सफल आयोजन किया गया विद्याले एवं कनिष्ट महा विद्याले की छात्राओं ने प्रश्ण मंजूशा कारेक्रम हिंदी साहित्य वह हिंदी के प्राचीन कवियों के दोहे संबंधी अनेक प्रश्णों के उत्तर अत्यंत उत्साह पुर्वक एवं होशियारी से दिये चात्राओं के उत्साहने वातावरन को जिवन्त कर दिया चात्राओं के साथ साहितिक गतिवीधी प्रमुक संगीता ज्यानचंदानी ने छोटी छोटी फुलजडिया प्रस्तुत कर कारेकरम को आनंद दायक बनाया कारेक्रम की सराहनिय प्रस्तुती अंग्रेजी अध्यापिकाव प्राजक्ता भोसले तथा ममता रोय की हास्यपूर्ण नाटिका रही जिसने हिंदी वह हिंदी भाषियों का सर गर्व से उचा कर दिया सोनल चावला ने एक कविता प्रस्तुत कर हिंदी भाषा का महत्व उजागर किया अपने अध्यक्षिय भाषन में प्राचारिया तेजिंदर वेनुगोपाल ने कहा हिंदी राष्ट्र की धड़कन है लेकिन इसके साथ मात्रु भाषा को भी पीछे नहीं छोड़ना है बुध्वार दोपहर को ताजनगर मानकापुर चौक में एक आंगनवाडी में भेट देकर आंगनवाडी सेविकाओ की संपुर्ण समस्या को समझते हुए राष्ट्रिय किसान बहुजन पार्टी के उपाध्यक्ष अनिलमेश्राम प्रदेश के प्रवक्ता श्यामराव भगत, आंगनवाडी सेविका शार्दा बरेहा, कानता लेलेकर, अन्जु कालबांडे, आधिने अंगनवाडी सेविकाओ को न्याय दिलाने का आश्वासन दिया साथी राश्ट्रिय उपाध्यक्ष और प्रदेश के प्रवक्ता श्यामराव भगत का पुश्पगुच्छ देकर स्वागत किया गया शिवसेना जय महराष्ट्र जनरल वर राश्ट्रिय माथाडी कामगार सेना के राश्ट्रिय अध्यक्ष संदीप राय के आदेशा नुसार और प्रकाश जाधव नागपुर जिला अध्यक्ष विनोत कल्यानी के नेतरुत्व में चंद्रमनी नगर में सरकारी योजना बुद्वार को शहर में 3777 घरों का सर्वे किया जा चुका है डेंगू रोक्थाम अभियान के तहट मनपा की स्वास्ति टीम द्वारा डेंगू पीडितों के आवास के आसपास के क्षेतर में सर्वे कर आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं बुद्वार को जोन स्तर पर सर्वे क्षन के दोरान 85 घरों में डेंगू के लारवा पाया गया इसके अतिरिक्त 14 बुखार के मरीज मिले 55 लोगों के रक्त के नमूने लिये गए है सर्वे क्षन के दोरान 190 घरों में लगे कूलर का निरिक्षन किया इसमें कूलरों में मच्छर पाये गए निगम की टीम द्वारा 7 कूलर खारली कराए गए 76 कूलरों में 1 प्रतिशट टैमिफोस घोल 87 कूलरों में 2 प्रतिशट डिफ्ल्यू बेंजियूरों टैबलेट डाले गए साथ ही 20 कूलरों में गप्पी मच्छली छोड़ी गई ताकि पानी में मौझूद लारवा का खात्मा हो सके मनपा ने आवाहन किया है कि डेंगू रोक्थाम अभियान के तहट प्रतिक नागरिक इस बात का ध्यान रखे कि उनके घर के आसपास अत्वक शेत्र में कही मच्छर न पन पे डेंगू से संबंदित कोई भी हलका लक्षन होने पर तुरंत डॉक्टर से सलाह ले रवी नगर स्थित श्री अग्रसेन छात्रवास में रहने वाले विद्यारतियों ने हाल ही में घोशित किये गए सीए परिक्षा के नतीजों में शत्प्रतिशत सफलता अरजित की है जुलाई 2021 सीए इंटर और आईपी सीसी में यहां के साथ विद्यारतियों ने परिक्षा दी थी यह सभी विद्यारती उत्तिर्ण हुए सीए इंटर आईपी सीसी में रजद अग्रवाल, कलश गजरानी, दर्श अजमेरा, नैनीश आर्य, राजविर सिंग भातिया, अमन अग्रवाल, रवी जैसवाल यह सभी विद्यारती उत्तिर्ण हुए सीए फाइनल में पाच में से चार विद्यारती सफल हुए रतनेश अग्रवाल, कलश पाटनी, रादेश खंडेलवाल, आयोश बगडिया ने सफलता प्राप्त की ओल इंडिया रिजल्ट 10 से 15 प्रतीशत रहता है पूर्व में भी श्री अग्रसेन चात्रवास का CPT रिजल्ट शद प्रतीशत रहा ओल इंडिया औसत रिजल्ट से चात्रवास का रिजल्ट ज्यादा ही रहता है चात्रवास से पूर्व में ओल इंडिया प्रतम रैंक के साथ ही कई चात्र रैंक होल्डर्स भी रहे हैं कोवीड पीरियेड में भी जो विद्याती हॉस्टेल में रह रहे थे उन्हें सर्व सुविधा तथा कोविड सुरक्षा के साथ सर्व सुविधा प्रदान की गई। श्री अग्रसीन चात्रावास के सचीफ कैलाश जोगानी ने सभी विद्यारतियों को बधाई दी। इन मेधावी विद्यारतियों ने अध्यक्षा उर्मिला अगरवाल कैलाश जोगानी आधिका अभार्माना मुख्य कारखाना प्रबंधक ललिद धुरंदर की अध्यक्षता में पुरसकार वितरन समारोह का आयोजन किया गया। और आयोजन को सफल बनाने में सहयोग करने वाले सभी अधिकारियों, परिय वेक्षकों और कर्मचारियों का आभार व्यक्त किया। मुख्य कारखाना प्रबंधक ललिद कुमार धुरंदर ने अपने अध्यक्षिय संबोधन में कारेक्रम में उपस्तित सभी अधिकारियों, परिय वेक्षकों और कर्मचारियों से कार्यालाई के दैनिक कामकाज में हिंदी का प्रयोग करने तता गुरुह मंत्राले और रे जर रेलवे में अवल रहे। इन रोड और हाईवे सेक्टर के अवसर पर विभाशन दे रहे थे। इस वर्चुल इवेंट में विनिद अग्रवाल, गौरव मलहोतरा, विनोद अग्रवाल, टीवीम संदेप्रेड़ी, आनन संचेती आदी मौझूद थे। इस अवसर पर गटकरी ने कहा कि कोरोना ने देश के सबी हिस्सों में एक चुनोती पूर्ण स्थिती पैदा कर दी है। अब सकारात्मकता धीरे धीरे बढ़ रही है। सरकार का व्यापार, व्यवसाय और उद्योग के प्रती भी सकारात्मक रवईया है। सरकार की भूमी का उद्योग को समर्थन देना है। सरकार उद्योग, व्यापार और व्यवसाय को आसान बनाने की कोशिश कर रही है। सडक और राजमार्ग वंत्राले ने कई सडक पर योजनाय शुरू की है और इन पर योजनाओ को गती दी है। सरकार ने 100 कराड उसे पात सो रुपए के नकली नोटों का बंडल थमाया और करीब एक घंटे अपने साथ घुमाया और बंडल के बदले उसके पास से आभूशन लेकर चले गए शास्त्री नगर एनाइटी गार्डन के समीप निवासी अंजनाबाई नंदकिशोर बाउने 47 घरेलु कार्य करत एक ने शुरुवात में अंजना को जरूरतमन होने का नाटक करते हुए उनके पास से खाना मांगा इस बीच दूसरा युवग भी वहाँ पहुचा और दोनों ने अंजना को पास सो रुपए के नोटों का बंडल दिखाया वह नोटों का बंडल अंजना के पास की छतरी मे को धोके का एहसास हो गया तो उन्होंने शिकायत धर्च कराई पुलिस मामले की जांच और आरोपियों की तलाश कर रही है आज 18 प्लस और 45 प्लस आयू वर्ग के सभी नागरिकों को कोवी शिल्ड का टिका करन नाकपुर महानगर पालिका के साथ सरकारी केंद्रों पर होगा टिका करन का समय शाम के 5 बजे तक होगा टिका करन के लिए ओनलाइन और ओफलाइन दोनों पद्दतियों से पंजिकरन किया जा सकता है इसी तरह हाइड ड्राइव इन वैक्सिनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयू के सभी नागरिकों को कोवी शिल्ड के जरिए टीका करन किया जाएगा यह जानकारी चिकिस्सा स्वास्तिय अधिकारी डॉक्टर संजेच चील करने दी इसी तरह 18 वर्ष और 45 वर्ष आयू वर्ष के नागरिकों के लिए कोवैक्सिन का पहला और दूसरा डोज मेडिकल कॉलेज डॉक्टर बाबा सहेब आमबेट प्लर अस्पताल काम्टी रोड वस्वर्गिय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र एम्स, आइसोलेशन अस्पताल, इमाम बाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधी नगर, मनपास्त्री अस्पताल, पांच पाउली और प्रगती हॉल दिगोरी में उपलब्द है श्री संत गारगे महराज बहुद्देश्य विकास मंडल ने महापौर दयाशंकर तिवारी से मांग की कि शहर में गनेश पेट के टी पॉइंट का नाम संत गारगे महराज के नाम पर रखा जाए इस संबंद में बुद्वार को प्रतिनिदी मंडल की और से महापौर को ग्यापन सौपा गया इस अवसर पर मनपा टाउन प्लाइनिंग विभाग के अध्यक्ष राजेंद्र सोनकुसारे, नगर सेवक नागेश सहारे, मंडल अध्यक्ष डीडी सोन्टक के उपाध्यक्ष दयाराम हिवरकर और सचीव रुकेश मोतिकर उपस्तित थे संतगाडगे महराज ने अपने कीरतन के माध्यम से अंध विश्वास के अनमुलन के साथ साथ समाज में अच्छे संसकारों का प्रचार किया नागपुर महानगर पालिका के संतगाडगे महराज के कारियों को उनके मुख्याले में तैल चित्र लगा कर सम्मानित किया इसके अलावा गनेशपेंट टी पोइंट पर संतगार्गे महराज का समारक भी बनाया गया है प्रतिनिदी मंदल ने मांग की कि गनेशपेंट टी पोइंट का नाम संतगार्गे महराज के नाम पर रखा जाए नाकपूर महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुद्वार को दो दुकान प्रतिष्ठानों पर कारवाई की और 10,000 रुपे का जुर्माना वसूला टीम ने 38 प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरिक्षन किया नाकपूर महानगर पालिका और ग्रीन विजल फाउंडेशन के सयुक्त पहले से शुरू किया गया पूर्णिमा दिवस और ततकालिन महापौर अनिल सोले के नेतरुत्व में उर्जा बचत के लिए शुरू किये गए अभियान ने एक आंदोलन का रूप धारन कर लिया है पूर्णिमा दिवस के अवसर पर नाकपूर महानगर पालिका ने रात में कम से कम एक घंटे के लिए अनावश्यक बिजली की लाइटे बंद करने की अपील की साथ ही शहर के हर एक इलाके में बिजली की बचत को लेकर जागरुकता पैदा की जा रही है मंगलवार को लक्षमिनागर चौक पर जागरुकता फैलाई गई ग्रीन विजल स्वयम सेवकों ने पूर्णिमा दिवस के पीछे की अवधारना को समझाया परिसर के व्यापारियों से अनावश्यक बिजली के उपकरन बंद करने की अपील की महापौर दयाशंकर तिवारी मनपा आयुक्त राधा कृष्णन बी के मार्गदर्शन में और ग्रीन विजल फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष कौस्तुप चैटर जी के नितरुत्व में टीम लिडर सुर्भी जैसवाल मेहूल कोसुरकर शीतल चौधरी श्रिया जोगे आधी स्वयम सेवकों ने क्षेत्र के तमाम घरों, कार्यलेयों और दुकानों का दौरा कर नागरिकों से अनावश्यक उपकरण बंद करने की अपील की सरकार के निर्देशा नुसार वर्ष 2004 से नागपुर महानगर पालिका शहर में हाथी पाव रोग फाइलेरिया के उन्मुलन के लिए चिकित सा अभियान चला रहा है इस अभियान के चलते शहर में इस रोग से पिडित मरीजों की संख्या में भारिक गिरावट आई है मौजूदा हालात में फाइलेरिया के मामलों का सटीक तरीके से पता लगाने के लिए मनपा के स्वास्ते विभाग द्वारा 27-30 सितंबर तक फाइलेरिया संक्रमन संबंदित सर्वेक्षिन किया जाएगा इसके लिए मनपा शिक्षा अधिकारी, जोरल चिकित्सा अधिकारी वनगर संक्रामक रोग अधिकारी और डॉक्टर संजे चीलकर ने नागरिकों से सहयोग करने की अपील की है आज शाम चार बजे मनपा में टास्क फोर्स की बैठक आयोजित की गई है केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार जिन जिलों में पिछले तीन वर्षों से सभी स्थानों पर संक्रमन दर एक प्रतिशत से कम पाई गई है वहाँ सार्व भौमिक चिकित्सा अभियान को रोकने का निर्ने लिया गया है नागपूर भी राज्यक के ऐसे 6 जिलों में शामिल है इसलिए अभियान को बंद करने से पहले संक्रमन का दर एक प्रतिशत से कम है या नहीं यह सुनिश्चित करने की आवश्यक्ता है अतह 27 सित्ती सितंबर तक नागपूर शहर में विशेश सर्वेक्षन अभियान चलाया जाएगा तो नागपूर हलचल में आज के लिए इतना ही आप से कल फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहें वीकेवी न्यूस नमस्कार